प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। गणित की कक्षा में आज का पाठ है मिश्र संक्रियाएँ, मिक्स्ड ऑपरेशन। जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, मिश्र मतलब मिली जुली संक्रियाएँ मतलब गणितीय क्रियाएँ। इसमें जोड़, घटाना, गुणा, भाग सब क्रियाएँ एक ही प्रश्न में करनी होती हैं। मिश्र संक्रियाओं को करने का एक निश्चित क्रम होता है। वह क्रम क्या है, यहाँ देखिए। मिश्र संक्रियाओं के प्रश्नों को हल करने के लिए एक निश्चित क्रम है। वह क्रम क्या है? भागु जोग। भागु जोग। भा से भाग, गु से गुड़ा, जो से जोड़ और घ से घटाना। यानी कि इन संक्रियाओं में पहले भाग दिया जाता है, फिर गुणा किया जाता है, उसके बाद जोड़ किया जाता है, उसके बाद घटाना किया जाता है। आइए इस उदाहरण से समझते हैं। यहाँ एक प्रश्न दिया है, चार गुणे तीन धन आठ भागा दो ऋण छह। अब इस प्रश्न को आपको हल करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले भाग की क्रिया करेंगे। भागु भागु जो घ, पहले भाग करेंगे। अब देखिए ये है तो यहाँ भाग का चिन्ह लगा हुआ है, आठ भागा दो। दो से आठ में भाग देंगे, दो चौके आठ, यहाँ चार आ गया। फिर उसको उसी तरह से लिखेंगे, चार गुणे तीन धन, अब भाग खत्म हो गया तो यहाँ चार ऋण छह। दूसरी क्रिया होगी, फिर दूसरी क्रिया क्या होगी? गुणा भा गु, गु माने गुणा। अब देखिए चार तिया बारह, अब यहाँ हमने गुणा कर दिया और फिर धन चार वैसे ही उतार दिया, ऋण छह उतार दिया। तीसरी क्रिया क्या है? जोड़। अब इसके बाद हम जोड़ वाले को हल करेंगे तो यहाँ बारह धन चार बराबर कितना हो गया? सोलह, और ऋण अंत में बचा छह, यहाँ नीचे उतार लेंगे और अंत में सबसे करेंगे घटाना, सोलह ऋण छह। अब सोलह में से छह घटा देंगे तो बचेगा दस। इस प्रकार से मिश्र संक्रियाओं में हम पहले भाग करते हैं, उसके बाद गुणा करते हैं, उसके बाद जोड़ते हैं और सबसे अंत में घटा देते हैं। इस प्रकार मिश्र संक्रियाओं के प्रश्नों को हल करने का एक निश्चित क्रम होता है, यह हम लोगों ने जाना। सब इसे सूक्ष्म रूप में भागु जोग कहते हैं और अंग्रेजी में भाग मतलब डिवीजन, गुणा मतलब मल्टीप्लिकेशन, जोड़ मतलब एडिशन और घटाना का मतलब सब्सट्रैक्शन। इसके पहले वर्ड को लेकर के हम डमास लिखते हैं division, multiplication, addition and subtraction. इस प्रकार इस पाठ में दिए गए अभ्यास कार्य को भी आप आसानी से आसानी से कर सकते हैं। यहाँ देखिए, ये प्रश्न दिए गए हैं, इनको आप आसानी से कर सकते हैं।
इसमें कुछ इबारती के प्रश्न भी दिए गए हैं।
इनको भी आप आसानी से हल कर सकते हैं।
साइकिल के एक कारखाने में पंद्रह सौ पैंसठ
तथा दूसरे कारखाने में बयालीस सौ छत्तीस साइकिलें प्रतिदिन बनती हैं। बताओ दोनों कारखाने में सत्ताईस दिनों में कितनी कितनी साइकिलें बनेंगी? तो क्या होगा?
पंद्रह सौ पैंसठ गुणे सत्ताईस धन बयालीस छत्तीस गुणे सत्ताईस।
इस प्रकार से करेंगे तो ये हल हो जाएगा। इस प्रकार इस पाठ के अभ्यास को आप लोग हल करिएगा। यहाँ देखिए, यहाँ भी एक उचित संक्रिया चिन्ह लगाना है। यहाँ बारह गुणे पांच ऋण दस बराबर पचास, तो इसमें क्या होगा? बारह पचे साठ ऋण दस, पहले क्या होगा? गुणा होगा, फिर घटाना होगा। इसी प्रकार से यहाँ यहाँ चिन्ह लगाना है। और जिस प्रकार से यहाँ ये स्तंभ दिया गया है, जिसके बारह अट्ठम छियानवे धन चौदह, पहले गुणा करेंगे तो बारह अट्ठम छियानवे हो जाएगा, उसके बाद जोड़ेंगे धन चौदह बराबर एक सौ दस। तो इन स्तंभों के बीच में भी आपको चिन्ह लगाना है, यहाँ यहाँ और इसी प्रकार से यहाँ यहाँ, मतलब आप क्षैतिज और लंबवत दोनों प्रकार से चिन्ह लगाएंगे। धन्यवाद।